नमस्कार दोस्तों आपका फिर से स्वागत है अपके अपने एजुकेशनल चैनल में दोस्तों आज मैं आप सभी को सबसे पहले 15 अगस्त 19 जो हमारा 73 वा सुतुनता दिवस है उसकी बधाई देना चाहता हूं और उसके साथ साथ आज प्रक्षा बंधन का परूपी है उसकी भी बधाई आप सभी को और उमीद करता हूँ आप लोग जहां पर भी हैं हर सोल लास के साथ आप दोनों हमारे राश्ट्री पर एक तरह से कहें उनको मना रहे होंगे और आज मैं अपनों को इसी कम में एक बहुती गहन मुद्दे की ओर लेके जा रहा हूँ जो आपके एक्जाम के लिए इंपोर्डेंट तो है कि परियावरण से सम्मधित कानून क्या है हमारे देश में क्या बने और अंतराश्टेश्टर पर क्या बने इस पर हम एक चर्चा करेंगे तो मैं आप लोगों को से यह कहना चाहरा हूँ कि इसको शुरू करने से पहले कि परियावरण की बात जो आती है वो हम कोई पर्टिकुलर्ट तेवार मनाएं या कुछ भी मनाएं सबसे पहले जहां हम रह रहे हैं हमारे आसपास का बातावरण साफ होना चाहिए स्वच्छ होना चाहिए और जो गत्वर्सों में कुछ आप कह सकते हैं कि तो या तीन दसकों से जो एक तरह से दोहन बहुत ज़्यादा हुआ परियावरण का हमारे देश में भी तो इसका प्रतिकुल असर देखने को मिला तो यह परियावरण कानून जो बनाए गए इसी लिए बनाए गए है तो चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं तो भारत में क्या समीधान एवंपरियावरण से लक्षन के लिए आप लोगों को पता है कि यह त्योरी यहाँ पर हम ज़्यादा डिसक्रिस नहीं करेंगे इसकी क्योंकि एक दरह से जो मानवी अलालच है डीफॉरेस्टेशन है बहुत सारी चीजें जिसके हुजा से यह सं उसके बाद ही आपने इन परियावरॣ के जो मुद्धे हैं उनको कानून के लोगोंला कर हमारे समीधान में इनको एस्था दिया गया है तो अब क्या प्रावधान है पहले हम इससे सुरू करते हैं हमारे समीधान में पर्यावण सनक्षण के लिए कुछ प्रावधान किये गए हैं समीधान देश का सर्वोच्ट था मौलिक कानून है तो समस्ते व्यक्तियों राचियों पर बातेगारी रूप से लाग होता है कि सब्सक्रावधान नहीं था लेकिन अनुच्छेद 47 त्वारा ठीक है में लिए सस्टी और साइंस के लिए भी इंपोर्टेंट होगा क्योंकि अन्युसे के लिए होगा अगर आप किसी भी टैट इक्साम के त्यारी कर रहे हैं लेकिन अगर आप पर्टिकुलर सब्जेक्ट की त्यारी कर रहे हैं अगर आपका टैट क्वालिफाई या लेक्ट्र के लिए सस्टी के लिए यह बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट होगा है तो अनुच्छेद 47 त्वारा स्वास्त क्यों नहीं है तू राजिगर कर तवे अधी रोपित कर पर्यावण सुदार किया गय इसमें क्या कहा गया है राज्य के नीतियं दिसकत्तों के अनुच्छे 48 में कहा गया कि राज्य पर्यावण सुधार एवां सनक्षान की वैस्ता करेगा तथा वन्य जीवन को सुरक्षा पर्दान करेगा तो वन्य जीवन को सुरक्षा पर्दान करना भी राज्य का एक प्र करें और इनका समुर्धन करें तथा प्राणी मन के प्रति अपने मन में दया का भावरग है भाष्टी सौविधान के अनुच्छे कि इसमें कहा गया है कि प्रतेग विक्ति को उन गतिविधियों से बचाया जाना चाहिए जो उसके जीवन स्वास्ते और सरीर को हानी तो इसके यह जो थे मुख्य की किस तरह से आप कर सकते हैं ठीक है जो पर्यावरान नियम है तो पर्यावरान संद्शन सरकारी प्रियास क्या किये गए तो इसके लिए कुछ अधिनियम पारित होएं समय समय पर इनको हम डिटेल न पढ़ेंगे आज पहले है वन्ने जीवन संक्षण अधिन्यम 272 यह आपसे अक्सर कुछ आता एक्जाम में चल परदू संद्शन न दिन्यम 2018 वाई परदू संद्शन न दिन्यम 1981 पर्यावरान संद्शन दिन्यम 1986 खतरनाग अपस्ष्ट स्ट्रवन दनियम निश्पादन आधिन्यम 1989 ज्वानी प्रदूशन नियमन यम नियंत्रन अधिन्यमन 2000 भारतिय देंट संहिता 1860 एनिकोवाम स्कीम तो एक स्कीम है यह भी लागू की है तो सबसे पहले अगर हम बात करें पर्यावन सनक्षन अधिन्यमनी 186 यह क्यों इसको लागू करने की जोरुत पड़ी तो इसमें क्य सब्सक्राइब यह नहीं जाएंगे यह 1984 की बात है ठीक है तो इसमें लगबग जो हजार लोग की मित्ती हुई थी इस मिठाल एसो साइनेट गैस के रिसाव से तो इन में आप मतलब अभी भी उस गैस रिसाव से लवाग पांस लाग से लोग अभी परभावित हुए थे उ सब्सक्राइब लेकिन जो नागरिक कान उन्हों के करान क्या है घटना से यह फरार हो गए थे जिनके द्वाराई गलती हुई थी तो इस तरह का नहों आगे तो इसके लिए भी सण आपता जिसने पर्यावण से नक्ष्ण दिन्यां के निर्माण को जन दिया ठीक है वह यह नहीं थी तो इसलिए जो है 1986 में सरकार द्वारा घुपाल गया रास्ती के रूप में इसको 1912 में माना पर्यावण को लेकर सेंट्वराष्ण की बैठक में संपन्नुई इस बैठक में 122 दे सुने जो हिस्सा लिया था ठीक है तो 1986 में पर्यावण से नक्ष्ण अधिनियम क करना है तो इसका प्रमूप देश से मानो पर्यावण में सुन्धार और उसका संप्रक्ष्ण फिर आया वाई पर्दुसंड अधिनियम 1981 आपको पता है कि जो बढ़ता हो दोगी करण है उसके करण पर यावण में लगता है वाई पर्दुसंड हो रहा है ठीक है तो इस तरह से ऐसा आगे ना हो इसके लिए जो हमेरी सकार है उन्हें वाई पर्दुसंड अधिनियम को बनाया ठीक है इसमें कुछ आप लोगों के क्या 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 कि जैसे को यह आप नहीं हो तो कहीं कहीं पलगाना चाहते हैं तो आपको क्या है कि अनापती एक प्रवान पत्र लेना पड़ता है और आप क्या करेंग कि पर्यावन पर्दुसंड करने की जदद नहीं दी जाएगी कि जिससे पर्यावन को ज़्यादा नुक्सान ना हो ऐसे कुछ मानक इस्ताबित कि गया है और अती पर्दुसिद्द्द छेत्रें वहां पर तो आप नहीं हो दोगी कई लगा ही नहीं सकते हैं तो इस तरह के क मैं तो पता है कि जल इन्हीं और कि कायों के जो अपसिष्ट बदार्थ हैं वो अभी अधिक तर जो पुछी व्यस्ताना होने के जल महीं बहा दिया जाते हैं तो इस कानून को पेज करने का मतलब यहीं है कि 1974 मैं आया तो इसमें क्या किया गया कि स्वच्छ जल सुनिशित करने के लिए एक केंद्रिय प्रदूसर्ण यंदरल बोर्ट तथा राज्य के प्रदूसर्ण यंदरल बोर्ट की इस्तामना की गई है ठीक है इसमें क्या है कि इसमें भी निर्धारित मानक दे गए हैं जिसका सभी को कि और केंद्रित राजे बॉर्डों की कुछ सख्थियां भी एं जिससे जल की परिषर में प्रिवेज का अधिकार उन्हें दिया गया है किसी भी जल में छोड़ जाने वाले तरल कच्रे के नमोने लेने कादिकार और जोगे काई यहां तरल कच्रादा था सीवेज के तरीकों के लिए वोट से सहमें दिलें वोट किसी भी होदी की इकाई को बत करने के लिए कह सकता है वह दोसी जाई को पानी वर पिजली आप उड़ती भी रोख सकता है फिर आया वर्ने जीव संदक्ष्वांतियम 1972 आप लोगों को पता है कि कुछ दसकों से भारत में कि अगर बात करें तो खाल मांस का वह पर पहुत ज़्यादा यह बढ़ चुका था और इसके लिए जंगली जानोरों पसों की हत्या की जाती थी तो इस पर रोक लगाने के जो है अलग लग तरह से वने जीवों के स्वख्षा के लिए क्या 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 कुछ प्रावधान बिये तो इसमें पहले नुस्ची और दूसरी नुस्ची में क्या है कि पूर्ण खौणा स्वख्षा वने जीवों को मिलती है Iskик कि इसमें आप किसी भी बरकार की कोई गतीवदी नहीं कर सकते हैं अगर इसमें किसी भी बरकार का कुछ भी नुकसान आप वहने जीवों को पहुचाते हैं तो वहाँ पे आपको कठोर्थम सजा का बड़तान है अनुसूची तीन और चार भी मनेदी को सरफबातान करते हैं लेकर इनंपसजा Хोझा थोड़े कम मिलती है और अनुसूची पांच में वह जान already सामिल हैं जिनका आपके सिकार कर सकते हैं और किन परिष्थतियों में कर सकते हैं यह भी उसम 들어옲 बताया घा Act людям कि और कि अन्तिमननीं सूची में आप बोधों की खेती और होपण परोख हैं जो सन्रक्षित कर सकते हैं कि कई इस तरह से आप किसी房 करेख लोग में नहीं जो पर्थवी का तापमान अचानक इतना बढ़ रहा है जो क्लोबल वामिंग का जो कॉंसेप्ट है उससे निपटने के लिए ये पर्थवी संभिलन उन्हों 1292 में हुआ था इसमें कैस के मुथ्थियों देशते वुष्में परियांट के स्थितिका अधियान 2000 के बाद विका ब्राजील में ये सम्मिलन हुआ था एजेंडर 21 में जो विसे थे गरीबी उपोग के ढंग स्वास्ते मानवी वस्तापन वित्ती सदान और पर्देगरण उपकरने जिनमें उपोग के ढंग में कुछ मानक जो हैं इस्तापित किये गए थे ठीक हैं इन मानकों को पालन करना सबी देशों के लिए जरूरी था लेकिन अमेरिका ने इसका उस समय नहीं माना था उन्हें जो एजेंडर 21 और यह घोशना होई थी उनका यह मानना था कि फिर इससे कि था कि जो विकासील देश हैं उनको थोड़ी सी छूटती गए थे कि थोड़ा सा उत्पादनों कर सकता कि अधिकतर विक्सित देशों में जो है ज्यादा वाई प्रदुसर्ण था लेकिन उन्हें इसी बात की जिनता थे कि विकासील देश कहीं बहुत जद्धा आगें ना निकल जाया उनसे उस समय तो उन्हों नहीं मान था लेकिन बाद में अपनी एक तरह से कहें कि अपनी ही सिद्धानत इसमें है रियोगोश्णा में और 182 देशों ने जो है इस पर अश्त्याक्सर किये हुए है ठीक है तो इसमें वन परिस्त का भी निर्माट किया गया है विकासील देशों के लिए तो एक 30 सितंबर 1993 में एक मंत्री स्तर का सम्मिलन हुआ था विकासील देशों के लिए से वन परिस्त के नाम से जाने जाते है इस सम्मिलन में नौब एक सिद्राज है उन्हें कार्यावन भी किया जाए फिर जब बाद भारत में आई उस परिस्त मिलन के बाद तो भारत में इसे सही रूप से लागू करने के लिए चर्चाएं की गई तो यह था कुछ कानून के समद्द में में मेंली आप लोग अगर कमपटेटिव एक्जांस की केवल दिया लिए तो आप लोगों के लिए जो ज़्यादा जूरी है वह यही है कि आप इनकी टेट्स को कम से कम इनके यर को याद कर लीजे कि कौन से साल में आपका कौन सा कानून दिया गया था तो लेकिन जो लेक्चर कि तेहां कर रहे हैं उन्हें पूरा इसको अच्छा से रिट कर इफिट के लिए वीडियोस डालता हूं इसको आप सपोर्ट कीज़ेगा और अपने दोस्तों में भी जाद सिदर शेयर कीज़ेगा तो एक बार इसका स्किंग्स और भी अब ले सकते हैं क्योंकि एक्जाम में अक्सर आते हैं तो मिलते हैं दोस्तों आप से नेक्स्ट लिए हैपी लर्निंग फ्रेंट्स थेंक यू